बच्चों, हमने previous exercise four A B C D and E हमने कंप्लीट कर दी है। आज हम multiplication of a two digit number by a two digit number and multiplication of a three digit number by a two digit number, यानी कि एक्सरसाइज फोर F में multiplication of a two digit number by a two digit number and multiplication of three digit number by a two digit number किस तरह से किया जाएगा वो आज हम यहाँ पे सॉल्यूशन करेंगे। तो multiplication of a two digit number by a two digit number, example multiply forty three by fifteen, forty three multiply fifteen, okay. First step five three जा फिफ्टीन सो फाइव वन कैरी लेंगे, फाइव फोर जा ट्वेंटी कैरी ऐड करेंगे तो ट्वेंटी वन। यहाँ पे हंड्रेड नंबर नहीं, इसलिए हमने यहाँ पे टोटल नंबर लिख लिया है ट्वेंटी वन, तो two hundred fifteen. Step two, forty three multiply fifteen, five three जा फिफ्टीन वन कैरी, फाइव फोर जा ट्वेंटी कैरी ऐड करेंगे तो ट्वेंटी वन, ओके। फिर यहाँ पे क्या है, multiply forty three with one ten, okay. तो सो फाइव वंस का जीरो लिए, वन थ्री जा थ्री, वन फोर जा फोर, ओके। यहाँ पे फोर हंड्रेड थर्टी हो गया। Step three, add the two product two hundred fifteen plus four hundred thirty equal six hundred forty five. Forty three multiply fifteen, five three जा फिफ्टीन, वन कैरी लेंगे हम, फाइव फोर जा ट्वेंटी, वन कैरी तो सो ट्वेंटी वन, तो टू हंड्रेड फिफ्टीन, फाइव का यहाँ पे जीरो, वन थ्री जा थ्री, वन फोर जा फोर। ये जो दो नंबर है उसका हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो five zero five, one three four, two four six, okay. तो यहाँ पे इस तरह से आंसर होगा सिक्स हंड्रेड फोर्टी फाइव। तो multiplication of a two digit number by a two digit number इस तरह से हम सॉल्यूशन करेंगे। Multiplication of a three digit number by a two digit number किस तरह से हम सॉल्यूशन करेंगे वो आज हम सीखेंगे। ओके, तो two hundred forty three multiply twenty three, one two three, यहाँ पे थ्री डिजिट नंबर और मल्टीप्लाई यानी कि बाय किस तरह से किया जाएगा यहाँ पे, तो ट्वेंटी थ्री यहाँ पे टू डिजिट नंबर है, तो वन टेंस हंड्रेड, ओके, वन और यहाँ पे टेन, तो थ्री वंस हो गया और टू क्या हो गया, टेंस हो गया। तो पहले हम वंस नंबर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन कैरी लेंगे, थ्री टू जा six, six and one seven, okay. ये थ्री जो कंप्लीट हो गया उसका जीरो लिखेंगे, फिर ये टू टेन के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट एंड टू टू जा फोर। फिर हम ये दोनों का प्लस करेंगे, nine zero nine, two six eight, seven eight fifteen, one carry लेंगे और वन फोर में ऐड करेंगे तो फाइव, तो five thousand five hundred eighty nine. तो इस तरह से हम multiplication of a three digit number by a two digit number हम इस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे। बच्चों अभी हम exercise four F question one multiply करने जा रहे हैं। उसमें ए है ट्वेंटी सिक्स मल्टीप्लाई ट्वेल्व, तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ये क्योंकि ये टू वन से इसलिए पहले हम उनके साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स और टू का, तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो टू लिखेंगे और वन क्या हो जाएगी कैरी। टू टू जा फोर, फोर एंड वन कितना हो गया फाइव। ओके, यहाँ पे टू जो कंप्लीट हो गया इसका हम जीरो लिखेंगे। फिर यहाँ पे वन सिक्स जा सिक्स, वन टू जा टू। फिर ये जो बोथ नंबर का हम क्या करेंगे प्लस, तो two zero two, okay, five and six eleven, तो सो वन और वन क्या लेंगे हम carry, two and one three, तो three hundred twelve. Okay, B sixteen multiply fifteen, five six जा थर्टी, तो सो जीरो थ्री हम क्या लेंगे यहाँ पे कैरी लेंगे। फाइव वन जा फाइव, फाइव में थ्री ऐड करेंगे तो एट हो गया, तो so eighty. Okay, five ones complete हो गया। अभी वन टेन के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव का zero, one six six, one one जा वन, तो zero zero zero, eight and six fourteen, one carry लेंगे, वन एंड वन टू, तो two hundred forty. Fifty four multiply eighteen, okay, तो एट क्या हो गया यहाँ पे वन और वन क्या हो गया टेन, तो पहला वन का हम मल्टीप्लाई करेंगे, एट फोर जा थर्टी टू, तो टू थ्री हम क्या लेंगे कैरी, एट फाइव जा फोर्टी, फोर्टी में थ्री ऐड करेंगे तो फोर्टी थ्री, आगे हंड्रेड नंबर नहीं है इसलिए यहाँ पे हमने टोटल लिख दिया फोर्टी थ्री। फिर हमें ये एट वन का कंप्लीट उसका जीरो, फिर हम वन टेन का फोर और फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वन फोर जा फोर, वन फाइव जा five, okay, two zero two three four seven four five nine, तो nine hundred seventy two. D forty nine multiply twenty eight, nine ones four tens, hundred number नहीं है। इसी तरह यहाँ पे एट वन और टू टेन, तो पहले वंस का हम मल्टीप्लाई करेंगे, एट नाइन जा सेवेंटी टू, तो सो टू सेवन हम क्या करेंगे कैरी लेंगे। फिर।
एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू में सेवन ऐड करेंगे तो थर्टी नाइन। हंड्रेड नंबर नहीं, इसलिए हमने यहाँ पे टोटल नंबर लिखे जीरो। टू नाइन जा एटीन, वन कैरी, यहाँ पे वन कैरी लेंगे हम। टू फोर जा एट, एट एंड वन कितना होगा यहाँ पे nine. Two zero two, nine eight seventeen, one carry लेंगे। Okay, three and one four and nine total कितना हो गया thirteen, one thousand three hundred seventy two. तो ये कंप्लीट हो गया क्वेश्चन वन मल्टीप्लाई। अभी हम question two, find the product in your notebook and write the answer. ये जितने भी सम्स है ये हम नोटबुक में सॉल्यूशन करेंगे। Okay, exercise F, question two, find the product in your notebook and write the answer. Okay, A eighty five multiply nineteen, nine five जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में से मैंने फाइव लिखा है, फोर मैंने क्या ली यहाँ पे कैरी ली है। नाइन एट जा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू में अगर हम फोर ऐड करेंगे तो सेवेंटी सिक्स, तो seven hundred sixty five. Nine complete हो गया, उसका मैंने जीरो लिखा है। फिर यहाँ पे वन फाइव जा फाइव, वन एट जा एट, तो five zero five, six five eleven, so one, और यहाँ पे वन क्या लेंगे हम, कैरी लेंगे। सेवन एंड वन एट और एट कितना हो गया सिक्सटीन टोटल, तो so one thousand six hundred fifteen. B ninety two, okay, ninety two multiply thirty seven equal three thousand four hundred four, ये आंसर हो गया। तो ये आंसर हम यहाँ पे सॉल्यूशन करेंगे। Ninety two multiply thirty seven, seven two जा फोर्टीन, सो फोर, वन कैरी, यहाँ पे मैंने वन कैरी ली है। सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में वन ऐड करेंगे तो क्या हो गया सिक्सटी फोर, यस, तो six hundred forty four. Seven जो कंप्लीट हो गया यहाँ पे मैंने जीरो ली है। फिर थ्री टू जा सिक्स, फोर हो गया, और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो so two thousand seven hundred sixty, four zero four, four six ten, तो मैंने जीरो लिखा और यहाँ पे वन क्या हो जाएगी carry. Six and one seven and seven add करेंगे तो फोर्टीन एंड वन कैरी हो जाएगी, तो टू एंड वन थ्री, तो three thousand four hundred four complete हो गया। C thirty five multiply seventy four equal two thousand five hundred ninety, thirty five multiply seventy four, four five जा ट्वेंटी तो जीरो टू कैरी, फोर थ्री जा twelve, twelve and two fourteen, one hundred forty, yes.
Now four का यहाँ पे हम जीरो लिखेंगे, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव तो सौ फाइव और यहाँ पे थ्री क्या हो जाएगी, कैरी हो जाएगी। सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में थ्री ऐड करेंगे तो कितना हो गया ट्वेंटी फोर, तो सौ प्लस करेंगे हम तो zero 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 four five nine one four five और यहाँ पे क्या हो गया टू, तो two thousand five hundred ninety. Okay D sixty nine multiply twenty six equal one thousand seven hundred ninety four, ये आंसर है। तो sixty nine multiply twenty six, six nine जा फिफ्टी फोर तो सौ फोर, फाइव कैरी, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में अगर हम फाइव ऐड करेंगे तो कितना हो गया फोर्टी वन। ये सिक्स वन उसका हमने जीरो ली है। टू नाइन जा एटीन, ओके तो एटीन लिख आया इसलिए हमने यहाँ पे लिखा एट और वन क्या हो जाएगी, कैरी हो जाएगी। यस तो सो टू सिक्स जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में वन कैरी ऐड करेंगे तो कितना हो गया थर्टीन। आगे हंड्रेड नंबर नहीं है इसलिए हमने यहाँ पे टोटल थर्टीन लिख ली है। फिर दोनों का हम प्लस करेंगे, four zero four, one eight eight, four three seven और वन, ओके तो one thousand seven hundred ninety four. E forty eight multiply seventeen equal eight hundred sixteen, तो forty eight multiply seventeen, seven eight जा फिफ्टी सिक्स तो सौ सिक्स फाइव कैरी, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में अगर हम फाइव ऐड करेंगे तो कितना हो गया थर्टी थ्री, हंड्रेड नंबर नहीं है इसलिए हमने टोटल लिखा थर्टी थ्री, तो three hundred thirty six. Seven का हम यहाँ पे लिखेंगे जीरो, वन एट जा एट यानी कि वन टेन के साथ मल्टीप्लाई किया इसलिए यहाँ पे एट, वन फोर जा फोर, दोनों का हम क्या करेंगे plus six zero six, three eight eleven, यहाँ पे वन कैरी हो जाएगी, three and one four and four क्या हो गया एट, तो eight hundred sixty. F seventy eight multiply twenty four, answer one thousand eight hundred seventy two. Seventy eight multiply twenty four, okay तो फोर एट जा थर्टी टू तो सो टू थ्री कैरी ली है मैंने यहाँ पे। फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में अगर हम थ्री ऐड करेंगे तो कितना हो गया थर्टी वन। यस तो थ्री हंड्रेड ट्वेल्व, ये फोर वंस का जीरो, टू एट जा सिक्सटीन तो सौ सिक्स और वन क्या हो जाएगी कैरी हो जाएगी। टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन में वन कैरी ऐड करेंगे तो कितना हो गया फिफ्टीन, आगे हंड्रेड नंबर नहीं इसलिए हम यहाँ पे हमने टोटल लिख दी फिफ्टीन। अब दोनों नंबर का हम प्लस करेंगे, two zero two one six seven three five eight और वन, तो one thousand eight hundred seventy two. Okay ji seventy five multiply fifty eight, seventy five multiply fifty eight तो सौ एट फाइव जा फोर्टी जीरो फोर कैरी ली है मैंने यहाँ पे। एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में फोर ऐड किया तो सिक्सटी, तो सिक्स हंड्रेड, यस। फिर ये एट कंप्लीट कर लिया मैंने, इसलिए यहाँ पे मैंने जीरो लिखी है। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, सो मैंने यहाँ पे फाइव लिखा है और टू क्या हो जाएगी, कैरी हो जाएगी। फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में अगर टू ऐड करेंगे तो कितना हो गया थर्टी सेवन, यस। तो यहाँ पे three thousand seven hundred fifty, zero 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 five five, yes. Six seven thirteen, तो सो थ्री वन कैरी, तो three and one four, yes, तो four thousand three hundred fifty. H fifty nine multiply thirty seven, fifty nine multiply thirty seven, seven three nine जा सिक्सटी थ्री, तो थ्री सिक्स कैरी ली है मैंने यहाँ पे। सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में सिक्स ऐड करेंगे तो फोर्टी वन, आगे हंड्रेड नंबर नहीं है इसलिए यहाँ पे टोटल फोर्टी वन लिखी है मैंने। फिर सेवन का यहाँ पे जीरो, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो सो सेवन और टू क्या हो जाएगी, कैरी हो जाएगी। थ्री फाइव जा फिफ्टीन और टू कैरी ऐड करेंगे तो सेवनटीन हो गया। Three zero three one seven eight four seven eleven, तो सो वन वन कैरी हो जाएगी, वन वन टू, तो two thousand one hundred eighty three. I sixty seven multiply fifty six, okay, तो thirty sixty seven multiply fifty six, six seven जा फोर्टी टू, सो टू फोर मैंने यहाँ पे कैरी ली है। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में फोर ऐड करेंगे तो फोर्टी फोर हंड्रेड टू। फिर सिक्स का जीरो, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो फाइव लिखेंगे, थ्री क्या हो जाएगी, कैरी हो जाएगी। फाइव सिक्स जा थर्टी और थ्री ऐड करेंगे तो thirty three, two zero two zero five five four three seven and three. Exercise four F question three multiply A one hundred forty five, five ones four tens one hundred, thousand number नहीं दिया यहाँ पे। मल्टीप्लाई सिक्सटीन तो सिक्स वन और वन टेन। तो पहले हम सिक्स का हम फाइव के साथ फोर के साथ और वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। सिक्स फाइव जा थर्टी तो जीरो थ्री कैरी लेंगे। सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में थ्री ऐड करेंगे तो ट्वेंटी सेवन, सो यहाँ पे हमने लिखा है सेवन, ओके। टू क्या हो जाएगी, कैरी हो जाएगी। सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स में टू ऐड करेंगे तो क्या होगा यहाँ पे eight, eight hundred seventy ओके, नेक्स्ट सिक्स का यहाँ पे जीरो, वन फाइव जा फाइव, वन फोर जा फोर एंड वन वन जा one. Yes, so now zero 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 seven five twelve तो सो टू वन हम यहाँ पे लेंगे carry. Yes, eight and one nine and four thirteen, one carry one one two. B two hundred sixty five multiply twenty one, one five जा फाइव, वन सिक्स जा सिक्स, अगेन रिपीट वन फाइव जा फाइव, वन सिक्स जा सिक्स, वन टू जा टू। यस, ये वंस का जीरो लेंगे, टू फाइव जा टेन सो जीरो वन कैरी हो जाएगी, टू सिक्स जा twelve, twelve and one thirteen so three one carry हो जाएगी, टू टू जा four, four and one five. Yes, दोनों का प्लस होगा फाइव जीरो फाइव। यस, बाद में यहाँ पे होगा six zero six two three five और यहाँ पे फाइव, तो five thousand five hundred sixty five. C one hundred thirty nine multiply fifteen, five nine जा फोर्टी फाइव, फोर फोर कैरी लेंगे हम, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में अगर हम फोर ऐड करेंगे तो नाइनटीन सौ नाइन, वन कैरी लेंगे हम, फाइव वन जा five, five and one six. Okay, five का जीरो, वन नाइन जा नाइन, वन थ्री जा थ्री, वन वन जा वन, दोनों का प्लस करेंगे five zero five, nine nine eighteen, one carry, six three nine and one ten zero, one carry one one two. D one hundred eighty four multiply thirty six, six four जा ट्वेंटी फोर, टू कैरी, सिक्स एट जा फोर्टी एट, फोर्टी एट में टू ऐड करेंगे तो फिफ्टी सो जीरो, फाइव कैरी, सिक्स वन जा six, six and five eleven, six का जीरो लिखेंगे, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री एट जा twenty four, twenty four and one twenty five, तो सो फाइव टू हम कैरी लेंगे, थ्री वन जा three, three and two five. Okay, तो दोनों का भी प्लस होगा four zero four, zero two two, one five six, one five six. तो इस तरह से हम क्वेश्चन थ्री कंप्लीट करेंगे। Okay, question four, find a product A B C D E F. ये जो सम्स है वो आपको ये जो येलो बॉक्स में आपको आंसर भी लिखना है और आपको नोटबुक में भी सॉल्यूशन करना है। Okay, question four, find a product six hundred thirty four multiply fifteen.
Answer nine thousand five hundred ten. Six hundred thirty four multiply fifteen, five four जा ट्वेंटी सो जीरो टू कैरी, फाइव थ्री जा fifteen, fifteen and two seventeen, one carry, five six जा thirty, thirty and one thirty one. आगे नंबर नहीं है इसलिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे टोटल थर्टी वन लिखी है। फाइव वंस का जीरो हो गया, वन फोर जा फोर, वन थ्री जा थ्री, वन सिक्स जा सिक्स। अभी दोनों का हम क्या करेंगे addition, zero zero zero, seven four eleven, तो सो वन लिखा मैंने, वन कैरी ली है, one and one two and three five, three and six nine. B three hundred seventy two multiply twenty six, three hundred seventy two multiply twenty six, six two जा ट्वेल्व, वन कैरी, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, फोर्टी टू में वन ऐड करेंगे तो फोर्टी थ्री सौ थ्री, फोर कैरी लेंगे, सिक्स थ्री जा eighteen, eighteen and four twenty two. आगे कोई नंबर नहीं इसलिए मैंने टेन ट्वेंटी टू टोटल लिख दी। Two thousand two hundred thirty two, six का जीरो, टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन, तो सो फोर, वन कैरी लेंगे, टू थ्री जा six, six and one seven. Yes, दोनों का प्लस होगा two zero two, three four seven, two four six, two seven nine. C seven hundred sixty three multiply twelve, two three जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन कैरी, टू सेवन जा फोर्टी, फोर्टीन एंड वन फिफ्टीन। आगे कोई नंबर नहीं इसलिए यहाँ पे टोटल फिफ्टीन लिखी है मैंने। ओके, टू का जीरो, वन थ्री जा थ्री, वन सिक्स जा सिक्स, वन सेवन जा सेवन, दोनों का प्लस करेंगे six zero six, two three five, five six eleven so one, one carry लेंगे, one and one two and seven nine, तो nine thousand one hundred fifty six. One hundred eighty four multiply thirty seven, seven four जा ट्वेंटी एट सो टू कैरी लेंगे और एट हम यहाँ पे लिखेंगे। सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में अगर हम टू ऐड करेंगे तो फिफ्टी एट सौ एट और फाइव क्या हो जाएगी कैरी। सेवन वन जा सेवन, सेवन में फाइव ऐड करेंगे तो ट्वेल्व, आगे कोई नंबर नहीं इसलिए मैंने यहाँ पे टोटल ट्वेल्व लिख दी। तो one thousand two hundred eighty three नहीं होगी बट क्या होगा एटी एट।